तो मिलिए आज हमारे तीसरे दोस्त से, इनका नाम है तोंदू। और तोंदू को जब देखिए तब ये खाते ही रहते हैं। तो अगर आपको ये वाक्य बोलना है कि तोंदू खाता ही रहता है तो इसको English में आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे? बहुत ही आसान है, बस छोटा सा फ्रेज आपको याद रखना है, keep on. K double E P keep O N on. तो जब भी आपको इस तरीके से सेंटेंस बोलते हैं, खाता ही रहता है, पीता ही रहता है, सोता ही रहता है, जाता ही रहता है, तो कीप ऑन का आप प्रयोग करेंगे। जैसे मैंने अभी अभी कहा था तोंदू खाता ही रहता है, तो तोंदू एक वचन है तो कीप्स हो जाएगा, तोंदू कीप्स ऑन ईटिंग। तो थोड़ा सा सावधानी रखेंगे, एक वचन के साथ कीप्स ऑन और अगर बहुवचन है तो कीप ऑन, यू के साथ कीप ऑन, आई के साथ कीप ऑन। जैसे सुनीता रोती ही रहती है, सुनीता कीप्स ऑन वीपिंग। मैं हंसता ही रहता हूं, आई कीप ऑन लॉफिंग। तो अब बारी है असाइनमेंट की, जो आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर जवाब देना है। जी, ठंडियों का समय है तो बिल्कुल आप पे सूट करेगा ये असाइनमेंट। मैं सोता ही रहता हूं, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख के देना है। मैं सोता ही रहता हूं। Thank you, bye bye.